Hello everybody, Nirad C Chaudhuri द्वारा लिखा essay public transport in London and Delhi. आइए इस एसे के सारांश को हिंदी में समझते हैं। सांस्कृतिक तुलना। पहले तो London और Delhi के बीच सांस्कृतिक तुलना की गई है। यह निबंध London और Delhi के सार्वजनिक परिवहन प्रणालियों में देखे जाने वाले व्यवहारों और सामाजिक संवादों की विस्तृत तुलना प्रस्तुत करता है। यह इन दोनों शहरों के सांस्कृतिक मानदंडों का एक विपरीत अध्ययन है। तो इस तरीके से यहाँ पर बताया गया है कि परिवहन प्रणाली, यहाँ के व्यवहार और सामाजिक संवाद या सांस्कृतिक मानदंड एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत हैं। शांत London. पहले तो London की बात की गई है जो कि काफी शांत है, वहां कोई शोर शराबा या बातचीत नहीं होती। Chaudhuri London के सार्वजनिक स्थानों जैसे कि बसें, पब और रेस्तरां में लोगों के बीच बातचीत की कमी और संवादहीनता का निरीक्षण करते हैं। यहाँ तक कि भीड़ भाड़ वाली जगहों पर भी बावजूद इसके कि वहां कई लोग होते हैं, बातचीत की अनुपस्थिति देखी जा सकती है, जो एक मूक फिल्म के दृश्य की याद दिलाती है। Chaudhuri हमें बताते हैं कि London में चाहे वो सार्वजनिक स्थान हो, चाहे बसें हों, पब हों, रेस्तरां हो या कोई भी भीड़ भाड़ वाली जगह हो, तो वहां पर बातचीत की अनुपस्थिति देखी जा सकती है। और ये सारा दृश्य एक ऐसा लगता है मानो कोई मूक फिल्म हो। संवादात्मक Delhi. दूसरी तरफ अगर Delhi की बात करें तो यहाँ लोगों को आपस में मिलते जुलते या बातचीत करते देखा जा सकता है। इसके विपरीत Delhi के सार्वजनिक परिवहन को सामाजिक संवाद के एक केंद्र के रूप में दर्शाया गया है। यहाँ लोग स्वतंत्र रूप से बातचीत में लिप्त होते हैं, अक्सर अजनबियों के साथ व्यक्तिगत मामलों में भी चर्चा करते हैं। भीड़ भाड़ वाली बसों में शारीरिक संपर्क और व्यक्तिगत स्थान को अलग तरह से देखा जा सकता है। Delhi में अगर देखें, चाहे वो सार्वजनिक स्थान हो, वहां पर सामाजिक संवाद चलता रहता है। और बसों की यहाँ पर बात की गई है, यहाँ पर लोग स्वतंत्र रूप से एक दूसरे से बात करते हैं, इवन अजनबियों के साथ भी बात करते हैं और इवन अपने पर्सनल मामले, व्यक्तिगत मामलों में भी वो बात करते हैं। और जो भीड़ भाड़ वाली बसें होती हैं तो यहाँ एक दूसरे को वो शारीरिक रूप से टच भी करते हैं, संपर्क में आते हैं और इस तरीके से बिल्कुल एकजुट होके यहाँ पर रहते हैं। और इवन किसी के कोई पर्सनल इस तरीके से चीज भी होती है तो वो पूरे अथॉरिटी के साथ उसको यूज करते हैं। सांस्कृतिक अंतर्दृष्टि। अगर London और Delhi की कल्चर की बात करें अगर गहराई से, तो यह निबंध गहरी सांस्कृतिक अंतर्दृष्टि में प्रवेश करता है, जो भारतीयों की सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों के बीच की रेखाओं को धुंधला करने की प्रवृत्ति को उजागर करता है, जो अंग्रेजी समाज की गोपनीयता और मौन को बनाए रखने की प्राथमिकता के विपरीत है। तो यहाँ पर एक तो बताया गया है अंग्रेजी समाज मतलब London में वो गोपनीयता रखते हैं, मौन रहते हैं, और दूसरी तरफ जो भारतीय होते हैं वो सार्वजनिक रूप से और इवन निजी क्षेत्रों में भी एक दूसरे से खुलकर बातें करते हैं।
समाज का प्रतिबिंब। इन अवलोकनों के माध्यम से Chaudhuri समाज के व्यवहारों और रवैयों पर व्यापक टिप्पणी करते हैं, यह बताते हुए कि कैसे सार्वजनिक परिवहन मानव मनोविज्ञान और सामाजिक मानदंडों की सांस्कृतिक भिन्नताओं को समझने के लिए एक सूक्ष्म दर्पण हो सकता है। भाषा और शैली। Chaudhuri की भाषा का उपयोग और हास्य से निबंध को समृद्ध बनाया गया है, जो सांस्कृतिक भिन्नताओं के बारे में उनके बिंदुओं को उजागर करने के लिए जीवंत वर्णन और आकर्षक कहानी सुनाने की पेशकश करता है। अंग्रेजी समाज की समालोचना। निबंध में अंग्रेजी समाज की गोपनीय और गंभीर प्रकृति की सूक्ष्म आलोचना भी की गई है, जो कहती है कि यह सार्वजनिक जीवन में एक निश्चित उदासी जोड़ता है, भारतीय सार्वजनिक स्थानों के जीवंत और सामुदायिक वातावरण के विपरीत। कॉमेडी ह्यूमन। Chaudhuri इन सांस्कृतिक भिन्नताओं को मानव जीवन और इसके विभिन्न पहलुओं को चित्रित करते हैं, जो मानवीय सामाजिक व्यवहारों की जटिलताओं का एक गहरा दृष्टिकोण प्रदान करता है। शुक्रिया।